nidhi RJ ki rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कटोरी सूजी ली है। सूजी बारीक या मोटी कोई भी ले सकते हैं। इसके बाद इसी की आधी कटोरी हमने दही लिया है। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, फ्रेश दही होना चाहिए। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करके पानी डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बढ़िया तरह से मिक्स करेंगे ताकि दही और सूजी में कोई लम्स ना रहे। बस इस तरह से मिक्स करके अच्छी तरह से इसको ढक के रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए ताकि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। सूजी हमारी अच्छे से फूल गई। इसमें हम गाजर, टमाटर, पत्ता गोभी इन सभी को ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें हम फ्रूट सॉल्ट यानी कि इनो ऐड करेंगे। इनो ऐड करके इसको फटाफट से मिक्स करना है। और यहाँ मैं idli कटोरी में बनाऊंगी तो मैंने कटोरी में पहले ही ऑयल लगा के इसको ग्रीस कर लिया था। अब इसमें बराबर बराबर आधी कटोरी तक इसमें हम सूजी का बैटर ऐड कर देंगे। और इसके बाद में हमने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था, ऊपर से एक छलनी रख दी और इसके ऊपर ये तीनों कटोरी को रख देंगे। इसको तीनों को अच्छे से रख के इसको ढक कर पकाएंगे। 10 से 12 मिनट के लिए इसको पकाना है। 10 मिनट के बाद देखते हैं हमारी idli बनकर रेडी हुई है कि नहीं। इनको इस तरह से एक नाइफ़ या टूथपिक लें और इसको इस तरह से डाल कर देखें, अगर साफ़ निकलती है तो ये पूरी तरह से पक्का रेडी है। इनको थाली में निकाल कर सर्व करेंगे और देखिए कितनी सॉफ्ट स्पॉन्जी बनी है, बहुत ही टेस्टी बनती है। इस तरह से आप बिना मोल्ड के भी idli आप vegetable idli आप बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है। एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.